NAMASKAR, आज मैं आपके साथ SHARE कर रही हूँ एक ऐसी recipe जो पूरे यूट्यूब पर आपको कहीं भी नहीं मिलेगी। ये मेरा दावे के साथ कह सकती हूँ, और वो है सिंघारा फल की ग्रेवी वाली सब्जी। I hope आपको वीडियो ये बहुत ही पसंद आएगी और जब आप ये recipe देखेंगे तो आप अपने घर पर बनाए बिना नहीं रह पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपना चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक LIKE और मेरे चैनल को SABSCRIBE जरूर करें। तो सबसे पहले हम यहाँ पर आधा केजी Paniphaal लिए हैं और इसे इसका छिलका उतार कर इसे अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। तो चलिए हम इसका छिलका उतार लेते हैं और इसे अच्छी तरह से वॉश कर लेते हैं। और साथ में ही हम यहाँ पर ले रहे हैं प्याज, और ये प्याज को मैंने पतला पतला स्लाइस में कट कर लिया है, तो इसे भी हम साइड में रख लेते हैं। और इसे हम एक कुकर में बनाएंगे। तो इसके लिए हम कुकर को गर्म करेंगे और उसमें सरसों ऑयल ऐड करेंगे। जब गर्म हो जाए सरसों का तेल तब हम इसमें छौंक लगाएंगे। और इसमें छौंक लगाने के लिए एक तेज़पत्ता, इलायची, लौंग, जीरा और साबुत लाल मिर्च ऐड करेंगे और साथ में ही हम थोड़ी सी काली मिर्च भी, और ये सारे को हल्का सा गर्म होने देंगे। और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज को, और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक हम कुक करेंगे। और इसे जल्दी गलने के लिए हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा सॉल्ट, ताकि ये अच्छी तरह से और जल्दी गल जाए। और फिर हम इसे कवर कर कर कुछ देर कुक करेंगे। कुछ देर होने के बाद देखिए प्याज अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। तो हल्दी और लहसुन का पेस्ट हम इसमें ऐड करेंगे और इसे तेज़ आंच पर हल्के से पानी ऐड कर कर कुक करेंगे। जब आप मसाले को चलाएं तो थोड़ा तेज़ आंच पर ही पकाएं और जब इसे ढक कर पकाएं तो थोड़ी धीमी कर दें। फिर हम इसमें ऐड करेंगे कसूरी मेथी और साथ में ही हम ऐड करेंगे Paniphaal को, जो कि मैंने अच्छी तरह से वॉश कर कर इसका छिलका उतार दिया है, और इसे भी हम इसमें ऐड करेंगे और एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे। ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और ये जायके भरा है, और वैसे भी सिंघारा फल हमारे बॉडी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर और सॉल्ट। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के और थोड़ा सा सोच समझ के ऐड करिएगा, क्योंकि मैंने प्याज में भी सॉल्ट ऐड किया हुआ है। और फिर हम इसे एक दो मिनट के लिए और कुक करेंगे धीमी आंच पे। फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर कर इसे एक दो मिनट के लिए और कुक करेंगे।
अब हम इसे कवर कर देते हैं ताकि ये अपना तेल छोड़े। तो इसे हम कवर कर देते हैं लीड से। अब हम कवर को हटा कर दिखाते हैं आपको। देखिए ये मसाले कितनी अच्छी तरह से कुक हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप पानी। इसमें ज़्यादा पानी आप ऐड मत करिएगा। आधा के जी पानी फल के लिए एक कप पानी परफेक्ट है। फिर हम इसे थोड़ी थोड़ी पानी ऐड कर कर इसे मिक्स करेंगे और फिर हम इसमें ऐड करेंगे होममेड गरम मसाला। फिर हम इसमें बाकी बचे हुए पानी को ऐड कर देंगे और इसे लीड लगाकर एक से दो सीटी हाई फ्लेम पर आने देंगे। तो हम इसका लीड लगा लेते हैं और इसे हाई फ्लेम पर दो सीटी आने तक कुक करेंगे। दो सीटी हो चुका है। अब हम इसे गैस से उतार कर इसे अच्छी तरह से ठंडी होने देंगे। ये अब ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें आपको दिखाते हैं। देखिए मसाले कितनी अच्छी तरह से कुक हुआ है। अब हम इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे और वो है घी का छौंक। हम इसे गर्म घी से छौंक लगा देंगे और इसे कवर कर कर कुछ देर के लिए रहने देंगे।
और जैसे ही आप इसकी कवर को हटाएँगे।
हटाएँगे, इसकी खुशबू इतनी फैलेगी ना कि लोग भागे भागे आ जाएंगे इसे खाने के लिए। देखिए ये कितने मसालेदार है। अब हम इसे सर्व करते हैं। तो सर्व करने के लिए हम इसे कटोरी में निकाल लेंगे। ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी, मैं दावे के साथ कह सकती हूँ। और आप इसे एक बार घर पर ज़रूर बनाइएगा। तो आप इसको बनाने के लिए इसके इंग्रेडिएंट्स को नोट कर लीजिए, जो कि सारे ये हैं। आप इसे पराठे के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए या फिर पुलाव के साथ खाइए, ये बहुत ही यम्मी लगेगा खाने में। तो I hope आपको मेरी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई है। तो आप इसे एक लाइक तो बनता है और मेरे चैनल को SABSCRIBE करने में कोई भी कंजूसी मत कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा SHARE कीजिए अपने फैमिली में, रिलेटिव में, अपने फ्रेंड्स में, ताकि वो लोग भी इसका लुत्फ़ उठा सके। और आपको अगर मुझे सजेशन देना है तो मुझे COMMENT बॉक्स में COMMENT कर कर बताइए। तो फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ अपने इसी चैनल GharKazaikaWithKhushbu में, और वो है recipe खीर सागर। तो आप उसे देखना मत भूलिएगा। तो मेरे चैनल को SABSCRIBE ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस। तो जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and NAMASKAR.